हेलो दोस्तों, spring onion यानी कि प्याज के हरे पत्तियों की और आलू की सब्ज़ी बहुत हेल्दी होती है और टेस्टी भी उतनी ही होती है। तो चलिए हम आज इसकी सब्ज़ी बना लेते हैं। हमने 250 ग्राम प्याज की हरी पत्तियाँ लेकर आगे के भाग को हमने बारीक काट लिया है और पीछे का जो भाग था वाइट वाला, इसे हम अलग काट कर रखेंगे। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर का ये जो बारीक छिलका होता है इसे हम उतार लेंगे, क्योंकि इससे जो हमें काटते नहीं बनता है इसको, तो इसको उतार ही लेना चाहिए। तो ये देखिए हमने इसके छिलके सारे उतार लिए हैं। ये देखिए बहुत पतली सी जो एकदम छिल्ली जैसी इसके ऊपर चढ़ी होती है बारीक, उसे हमें पहले साफ़ कर लेना है इस तरीके से उतार के। अब हम इसको बारीक काट लेंगे। हमने लिया है एक लोहे की कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। दोस्तों प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लोग लाइक नहीं करते और हमें पता नहीं चलता है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है, तो प्लीज़ हमें लाइक कर दीजिए। आप सब्सक्राइब करिए ना करिए, बट लाइक ज़रूर कर दीजिए प्लीज़। तो इसमें हमने डाली है आधा चम्मच मेथी का तड़का दिया है हमने, और ये तीन चार सूखी लाल मिर्च का तड़का हमने दिया है, और इसमें हमने तीन चार कलियाँ लहसुन की काट कर डाल दिया है। बस इस सब्ज़ी में हम ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे, बस थोड़े-थोड़े मसाले ही ऐड करेंगे, क्योंकि ज़्यादा मसाले मिलाने से ये हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं रह जाएगी और ये बहुत हेल्दी सब्ज़ी होती है। तो ये हमने जो वाइट वाले अपने onian काटे थे ना, पीछे का पार्ट हमने काटा था, बस उसी का हम तड़का इसमें दे देंगे। ये देखिए बस थोड़ा सा हम इसे नरम होने देंगे, हमें इसे ब्राउन नहीं करना है। और अब हमने इसमें एक टमाटर काट कर डाल दिया है। दो मिनट टमाटर को हम चलाएंगे और बस अब हम इसमें अपनी कटी हुई आलू डालेंगे। आलू को आप किसी भी शेप में काट लीजिएगा। हमने ये छोटी-छोटी आलू थी हमारी, जिन्हें हमने लगभग ढाई सौ ग्राम तक होंगी हमारी आलू, जिन्हें हमने काट कर इसमें मिलाया है। तो जितना हमारा प्याज था, हरे प्याज की पत्तियाँ थीं, बस उतनी ही आलू हमने ली हैं इसमें। और अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे। ये हमने हल्दी पाउडर डाला है एक चम्मच, एक चम्मच से कुछ कम ही है ये। और इसमें बस थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे। आप हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं और फिर जैसा आपको तीखा पसंद हो आप उतनी मिर्ची इसमें डाल सकते हैं। और ये हमने बस एक तिहाई चम्मच धनिया पाउडर डाला है, इससे ज़्यादा हम मसाले इसमें नहीं डालने वाले हैं।
अब बस हम इस सब्ज़ी को पाँच मिनट तक इसी तरीके से बिना ढके चलाते रहेंगे, जिससे हमारे आलू भी कुछ फ्राई हो जाएँगे और हमारा टमाटर और बाकी मसाले भी साथ में पक जाएँगे। आँच को हमने लो फ्लेम पर ही रखा है और धीरे धीरे हम इसको धीमी आंच पर इस तरीके से चलाते रहेंगे। और ये देखिए हमारे आलूओं का कलर एकदम चेंज हो गया है। अब हम इसमें नमक मिलाएंगे। आप चाहें तो जब आपने टमाटर डाला था आप तभी नमक ऐड कर सकते हैं, लेकिन तब पानी बहुत टमाटर से आ जाता है, इसलिए हमने इसको नमक को बाद में ऐड किया है। हम इसे एक मिनट तक फिर भून लेंगे अपनी आलूओं को। और बस अब हम इसमें इसमें अपना spring onion मिक्स कर देंगे। जो पीछे का वाइट वाला पार्ट था वो हमने थोड़ा तो तड़के में डाल दिया था और थोड़ा हमने इन्हीं हरी पत्तियों में मिला दिया था। अब हम धीरे धीरे स्पैचुला से इसको चलाएंगे। इस तरीके आप कलर देख रहे हैं इसका, कितना खूबसूरत कलर लग रहा है। बस अब हम इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर और पाँच मिनट के बाद में हम अपनी सब्ज़ी को फिर से खोलेंगे और फिर से चलाएंगे।
बस इसे हमें दो मिनट के लिए फिर ढकना पड़ेगा और दो मिनट के बाद में हमारी सब्ज़ी लगभग पक जाएगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं हरे प्याज से बहुत सारा पानी आया है, जिससे हमारी सब्ज़ी थोड़ी सी हल्की सी gravy vali लग रही है। आप चाहें तो आलू अगर हमारे पक गए हैं तो आप चाहें तो आप इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं, ये बहुत टेस्टी है। और आप चाहें तो आप इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से धीमी आंच पर भून लीजिए इसको तो इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो जैसी आपकी मर्ज़ी हो। ये देखिए, हमने इसे लगभग दो मिनट तक भूना है और ये एकदम परफेक्ट पककर तैयार है। तो बस हमारी गर्मा गर्म spring onion और aloo ki sabji बनकर तैयार है। ये बहुत टेस्टी है, आप खाकर देखिएगा इसे, और स्वास्थ्य के लिए तो ये बहुत ही लाभकारी है। तो सर्दियों में इसे ज़रूर खाना चाहिए बनाकर। अब हम इसे एक बाउल में निकालेंगे और सर्व कर लेंगे। हमने इसमें किसी और चीज़ का यूज़ नहीं किया है, हरी धनिया वगैरह का। तो जैसी आपकी मर्ज़ी हो, आप अगर आपको हरी धनिया इसमें अच्छी लगती है तो आप ऐड करिएगा, वरना इसका टेस्ट ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।